बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। वो एक फिल्म में डायलॉग था, मोगैम्बो खुश हुआ, उसी तरह चेयरमैन पीटीआई, साबिक चेयरमैन पीटीआई Imran Khan भी खुश हुए। और कल जो आप लोगों ने कमाल कर दिया सोशल मीडिया के ऊपर, इसके बावजूद भी कि बहुत सारी बंदिशें थी, रुकावटें थीं, बट स्टिल आज Imran Khan साहब को जब जेल में इन सारी सिचुएशंस का पता लगा तो वो काफ़ी खुश हुए। और इसी खुशी में आज बैक टू बैक कुछ अच्छी खबरें हैं, तो मैंने सोचा पहले ज़रा आपको अच्छी खबरें बता दें और एंड पे फिर बाकी जो खबरें हैं उनके ऊपर बात करेंगे। अच्छी खबरें सबसे पहले तो Imran Khan का दहशतगर्दी का जलाओ घिराव का जो मुकदमा था 25 मई के हवाले से, वो मुकदमा ख़त्म कर दिया गया। आज Imran Khan को उस मुकदमे से बरी कर दिया गया है। That means कि ये बारिश का पहला कतरा है इस किस्म के मुकदमात से बरी होना, और ऐसे बहुत सारे और मुकदमात जो दहशतगर्दी से मुतालिक है, जुडिशल कॉम्प्लेक्स हमला केस है और पता नहीं क्या क्या कुछ, कहीं इलेक्शन कमीशन के बाहर कहीं पे प्रोटेस्ट हो गया उसका मलबा भी Imran Khan के ऊपर, तो ये बहुत सारे और मुकदमात हैं जिनमें बरी होने का रास्ता एक तरह से खुल गया। फिर Sher Afzal Marwat की रिहाई का हुक्म भी आ गया। जब तक मैं व्लॉग कर रहा हूँ तो अभी तक तो रिहा नहीं हुए, कब होंगे इसके बारे में आप लोग कमेंट सेक्शन में रात भर बताते रहिएगा। जब तक ये व्लॉग अपलोड होगा तब तक मैं रीचेक कर लूँगा। फिर 9 मई के जो 23 के करीब मुलजमान हैं, आज उनकी ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी जो है वो मंजूर हुई है। बहुत सारे लोग हैं उसमें जो बहुत अरसे से इंसाफ के मुतलाशी हैं। अब इनको ज़मानत मिलती है नहीं मिलती, मतलब रिहाई मिलती है नहीं मिलती, ये कुछ देर में पता चलेगा। लेकिन तेईस मुलजमान की कम अज़ कम ज़मानत मंजूर हो जाना भी एक अच्छी खबर है। फिर बल्ले का फ़ैसला, ये सबसे इम्पॉर्टेंट डिसीजन जो रिसेंट टाइम में है, बल्ले का फ़ैसला ये महफूज हो गया। और महफूज करके कहाँ पर रखा और कब सुनाया जाएगा कुछ ही देर में आपको इसकी तफसील बताता हूँ, क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन में फ़ाइनल हियरिंग जो है वो हो चुकी है। बल्ला पीटीआई को मिलेगा नहीं मिलेगा, इसका फ़ैसला कब होगा कुछ ही देर में आपको बताता हूँ। लेकिन पहले ज़रा सी बात कर लेते हैं Imran Khan की, जो कल होने वाले पीटीआई के पहले online power show या डिजिटल जलसा या व्हाटएवर जो भी आप कह सकते हैं, उसके बाद जो सिचुएशन पैदा हुई उससे काफ़ी खुश हैं। सिचुएशन पैदा हुई दैट वो इंटरनेट ब्लॉकेज की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब जो उनके लोग एकदम से चार्ज्ड हुए और सोशल मीडिया पर जिस तरह से इसको सेलिब्रेट किया गया, इस वर्चुअल प्रेजेंस को, ऑल्दो के बहुत सारे लोग इसमें भी मेन मेख निकाल रहे हैं और बड़ी तनकीद कर रहे हैं पीटीआई के ऊपर कि अच्छा जी अब अपना वज़ीर आज़म भी वर्चुअल ले आएँ, इंतखाबात भी वर्चुअल करा लें। मतलब इतनी ढिटाई से जब उनको पता चल गया कि ये कामयाब हो गया और कामयाब होने की ज़मानत इंटरनेट की बंदिश थी जिससे उन्होंने ख़ुद भी सफ़र किया होगा कहीं ना कहीं, लेकिन कह कुछ नहीं सकते, क्योंकि अगर कुछ कहेंगे तो वो अपनी अगेंस्ट आएगा। मतलब ज़ुबान से लफ्ज़ नहीं निकला कि क्यों Pakistan में इंटरनेट की बंदिश हुई। बट स्टिल क्रिटिसाइज़ करना है वर्चुअल जलसे को। भाई उनको ग्राउंड के ऊपर आप मौका नहीं दे रहे बाहर निकलने का, उसके ऊपर आपकी ज़ुबान नहीं चलती, उसके ऊपर आप नहीं कहते कि लेवल प्लेइंग फील्ड ने ख़वातीन के साथ क्या हुआ, घरों में चादर चार दीवारी से लेके गिरफ्तारियाँ, छापे, मुकदमा, कितना कुछ हुआ, उसके ऊपर आपकी ज़ुबान नहीं हिलती। और जब आखिर में आके कोई और ऑप्शन पीटीआई के पास नहीं बचा, अब जाके उन्होंने अगर उसका कोई तोड़ निकाल लिया तो अब उसके ऊपर भी तनकीद। बहरहाल तनकीद बता रही है कि कामयाबी काफ़ी ज़ोर शोर से जारी है। तो Imran Khan को काफ़ी अच्छा लगा आज और उन्होंने अपने वकला के थ्रू एक तो शाबाशी का मैसेज भिजवाया अपनी सोशल मीडिया टीम के लिए और वाकई में उन्होंने बड़ी मेहनत की और प्लस जिन लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया, मतलब कौन कौन से मुल्क थे ओवरसीज़ लोग जिन जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, कितने ममालिक से और किस तरह से, मतलब पूरा जलसे जैसे माहौल ही तो बना दिया उन्होंने। तो उनसे भी काफ़ी वो खुश थे, मुतमईन थे, सबका शुक्रिया अदा किया उन्होंने अपने लॉयर्स के थ्रू। प्लस उन्होंने एक मैसेज भेजा है जो कि गेम चेंजर सिचुएशन हो सकती है पीटीआई के लिए। उन्होंने तमाम अपने जो नौजवान वर्कर्स हैं उनको ये मैसेज कन्वे किया है कि बड़ी तादाद में सारे लोग कागजात नामजदगी जमा कराएं। इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो गया तो ये नहीं है कि बस कोई एक किसी ने अप्लाई कर दिया तो दूसरा ना करे या कोई कवरिंग कैंडिडेट ना हो, तो एक से ज़्यादा लोग जो हैं वो अप्लाई करें और फिर उनकी स्क्रूटनी जो है वो ख़ुद करेंगे वहाँ से बैठ के और फिर कैंडिडेट जो है वो फाइनल किए जाएंगे। तो आज उनके वकला ने ये मैसेज भी कन्वे कर दिया और एक और मैसेज भी ख़ास दिया कि कोई मैदान भी खाली नहीं रहेगा इंक्लूडिंग सिंध। मतलब बलूचिस्तान में तो अब प्रेजेंस पीटीआई की ये हालिया दिनों में आपको नज़र आई, पंजाब में ऑलरेडी है, खैबर पख्तूनख्वा तो वैसे ही आउट ऑफ कंट्रोल है ना उन लोगों के जो चाहते हैं पीटीआई को दबाना, जो सियासी मुखालिफिन है Imran Khan के। बट सिंध भी खाली नहीं छोड़ना, ये भी मैसेज लाउड एंड क्लियर है और सिंध की तरफ भी जाना है, ये आज Imran Khan साहब की तरफ से पैगाम आ चुका है। अब अच्छा, थोड़ी देर पहले मैं बात कर रहा था इंटरनेट की बंदिश के हवाले से, तो इंटरनेट बंद क्यों हुआ इसके हवाले से जो पीटीए जो मुतलका इदारा है उसका एक मौक़िफ़ आज सामने आया है और वो ये फरमाते हैं कि इसकी तहकीकात की जा रही है कि क्यों इंटरनेट की बंदिश हुई या क्यों इसमें खलल पड़ा। और उन्होंने ये भी बताया कि रिपोर्ट हुआ है कुछ इलाकों में इंटरनेट की सर्विसेज मुतासर हुई, लेकिन एट the moment सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा है, सब अच्छा है, सब ओके की रिपोर्ट है। और फिर उन्होंने मीडिया से भी दरख्वास्त किया कि क़यास आराइयाँ फैलाने से गुरेज़ की जाए, तो इसलिए आप भी अगर कोई क़यास आराई इस हवाले से फैला रहे हैं तो उससे गुरेज़ करें। ये पीटीए का मैसेज है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा मैं बात कर लूँ बल्ले के निशान के हवाले से, फिर कुछ और ख़बरें मैंने लिख रखी हैं वो भी आपको बतानी है। बल्ले का फ़ैसला जनाब हो गया महफूज।
मतलब इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो गया, कुछ ही दिन अब बाकी रह गए, अब तो काउंटडाउन है ना एक तरह से इलेक्शन के लिए, और अभी तक जो बल्ले का निशान है वो हवा में लटक रहा है। पीटीआई का पूरा इंतखाबी प्रोसेस जो है वो हवा में लटक रहा है एक तरह से, और पूरा इंतखाबी अमल जो है, मैं तो उसको भी कहता हूँ कि उसकी क्रेडिबिलिटी भी हवा में लटक रही है। ये कोई आसान चीज़ नहीं है कि पीटीआई का बल्ला फारिग कर दे और इलेक्शन करा लें और सब मान जाएंगे इसकी क्रेडिबिलिटी को। तो आज फाइनल हियरिंग इलेक्शन कमीशन में हुई है, उन्होंने फ़ैसला महफूज कर लिया है। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने चूँकि ये ऑर्डर दे रखा है कि जब तक ये केस पेशावर हाई कोर्ट में है या वो कोई फाइनल डिसीजन नहीं दे देते तब तक आप इसके ऊपर फैसला नहीं सुना सकते, इलेक्शन कमीशन को रोक दिया है। तो पेशावर हाई कोर्ट अब कब फैसला सुनाए, कब इसके ऊपर हेयरिंग होगी, क्या क्या मामलात आगे बढ़ेंगे, किस किस को नोटिस होना है, किस किस को सुनना है, ये बहुत लंबा प्रोसेस अब चलेगा। तो जब तक पेशावर हाई कोर्ट का ये स्टे ख़त्म नहीं हो जाता या इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट जाके ये स्टे ख़त्म नहीं करा लेती, तब तक पीटीआई का बल्ला जो है वो बज़ाहिर महफूज दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर इलेक्शन कमीशन को अपनी क्रेडिबिलिटी या अपने इदारे की क्रेडिबिलिटी समेत इस इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी चाहिए तो बल्ले का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये खटक क्यों रहा है और क्यों बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये ज़रूरी नहीं है, इसलिए क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने जो अदाद शुमार जारी किए हैं नए वोटर्स के, वो हैरान कुन है उन लोगों के लिए जिनको लगता था कि सब कुछ मैनेज हो जाएगा और लोग आएंगे और जो भी हम बताएंगे उसके ऊपर ठप्पा लगा के चलते बनेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। इलेक्शन कमीशन के अदाद शुमार के मुताबिक 12 करोड़ वोटर्स जो हैं वो हिस्सा लेंगे इलेक्शन में। 12 करोड़ से ज़ायद वोटर्स हैं, वैसे तो 24 करोड़ की आबादी है। इन 12 करोड़ में से जो मेजॉरिटी है मर्दों की वो 6 करोड़ बानवे लाख है, लेकिन ख़वातीन भी पीछे नहीं है और जो ख़वातीन वोटर्स हैं वो 5 करोड़ तिरानवे लाख हैं। बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि इन ख़वातीन का बड़ा अहम किरदार होगा क्योंकि ख़वातीन सियासी तौर पर अब पहले से ज़्यादा बाशऊर हो चुकी हैं और जिस तरह से उनकी प्रेजेंस है सोशल मीडिया पर और ग्राउंड के ऊपर भी ये सियासी इन्वॉल्वमेंट के एतबार से, तो अब पाँच करोड़ बानवे लाख जो ख़वातीन हैं वो भी फ़ैसला कुन किरदार अदा कर सकती हैं। लेकिन इससे भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक्स फैक्टर है, वो दो करोड़ तीस लाख नए वोटर्स जो नौजवान हैं, जिनका अभी अभी इन दो सालों के अंदर अंदर आईडी कार्ड बना है, जो 18 से 20 साल की उम्र में है और वो इस टाइम तपे बैठे हुए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं आठ फरवरी का। जितना शऊर इस नए वोटर में है वो शायद इन इस कैटेगरी में या पैंतीस साल की उम्र की उम्र से ज़ायद की कैटेगरी में नहीं है। तो let's see क्या होता है। आगे चलते हैं। Imran Khan के केस के हवाले से थोड़ी सी बात करनी है। पच्चीस मई को जब Imran Khan लॉन्ग मार्च लेके पेशावर से रवाना हुए इस्लामाबाद की तरफ, तो उनके ऊपर बहुत सारे मुकदमात कायम कर दिए गए, जिनमें से आ, ये जलाओ घेराव के वाक़यात, दहशत गर्दी के मुकदमात के हवाले से था, तो काफ़ी देर से पेंडिंग चलता आ रहा था, कई पेशियाँ हुई, कई समातें हुई और उसके बाद अब फाइनली Imran Khan और असद उमर को इन मुकदमात से या इस मुकदमे से ख़ास तौर पर ये जो 25 मई के हवाले से मुकदमा था इससे बरी कर दिया गया है। ये हालिया कानूनी जंग का शायद पहला मुकदमा है जिससे Imran Khan को बरी किया गया है। अभी बहुत लंबी और कानूनी जंग है और बहुत सारे और मुकदमात हैं, लेकिन सिमिलर इस जैसे कई मुकदमात हैं जिनमें उन्हें उलझा कर रखा गया है। तो ऐसे मुकदमात की मिसालें दे के या नज़ीर दे के उनके वकला एक स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट जो है वो बिल्ड कर सकते हैं उनको बाकी केसेस से रिलीफ दिलाने के लिए। तो अल्लाह करे बाकी केसेस में भी इंसाफ मिले। फिर Sher Afzal Marwat की रिहाई का जो मामला है, आज लाहौर हाई कोर्ट ने उसका हुक्म दिया और उनके जो साथी वकला हैं वो बड़ी तादाद में बड़े कोट लखपत जेल की जानिब के उनको रिहा कराया जाए। तो एट the moment जब मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो वो रिहा नहीं हुए और जो सेट पैटर्न नज़र आ रहा है पिछले कई दिनों से या हफ्तों से या महीनों से ये गिरफ़्तारियों का लेके, तो मुझे लगता है कि जितना बड़ा वो थ्रेट है इस टाइम अपोजिशन के लिए, Imran Khan के अपोजिशन के लिए, तो मुझे उनकी रिहाई थोड़ा सा मुश्किल लग रही है। लेकिन वकला अगर इसी तरह से अटैम्प्ट करते रहे या इसी तरह से आवाज़ उठाते रहे तो उनकी रिहाई हो भी सकती है। हो सकता है कि इस व्लॉग के दौरान हो, लेकिन मुझे सेट पैटर्न को देखते हुए थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। फिर फवाद चौधरी के ऊपर करप्शन का मुकदमा था और ख़ुसूसी अदालत जिसमें ये समाअत हो रही थी, आज उन्होंने फवाद चौधरी को रिहा करने का हुक्म दिया, लेकिन वो नैब केस में गिरफ़्तार हो चुके हैं। इस ख़बर के ज़िक्र करने का महज़ एक ही मकसद है कि जहां और काफ़ी अच्छा कुछ हो रहा है तो वहीं पर ये छोटी छोटी डेवलपमेंट भी हो रही हैं। ऑल दो के पीटीआई के लोग अब फवाद चौधरी को उस तरह से ऑन नहीं कर रहे हैं, लेकिन फवाद चौधरी ने Imran Khan के बारे में कोई ऐसी बात नहीं की या कोई ऐसी गुफ्तगू नहीं की, या अभी तक जो उनकी खामोशी है शायद वही उनके ऊपर भारी पड़ी और उसी का खुमियाजा भुगत रहे हैं। कुछ दिनों पहले जेल में दोनों की मुलाकात हुई तो Imran Khan ने उनसे पूछा भी कि तुम्हें क्यों पकड़ा हुआ है, तो वो उन्होंने कहा कि बस आपके सामने है सारा कुछ। तो फवाद चौधरी जो हैं वो शायद अपनी उस खामोशी की सज़ा भुगत रहे हैं। Let's see इस इस बारे में उनके साथ क्या होता है। और फिर आखिरी चीज़ जो मैं कभी कभी कहता हूँ ना कि कोई रह नहीं गया Imran Khan वाला डायलॉग, तो कुछ दिनों पहले मैं आपसे पूछ रहा था कि कोई रह तो नहीं गया, तो पता चला इलेक्शन कमीशन रह गया था जिसने जेल में ट्रायल नहीं किया, तो वो भी पहुंच गए जेल में अपना अमला लेके। अभी एक और पीछे डेवलपमेंट हुई कि Imran Khan के वो इद्दत में निकाह वाला जो केस था, जज साहब ने फैसला सुनाया कि इसका भी ट्रायल जो है वो जेल में होगा, क्योंकि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर Imran Khan को पेश नहीं किया जा सकता। मुकदमात भी सारे चलाने हैं, Imran Khan को पेश भी नहीं करना और ख़ुद जाके वहाँ पर जेल में जाके मुकदमात चलाने हैं। पता नहीं क्या हो रहा है यहाँ पर मुकदमात के नाम पर। तो एक और जेल ट्रायल जो है वो Imran Khan के खाते में डाल दिया गया है। तो अब ये सारे लोग भी पहुँचेंगे वहाँ पर कि जनाब इद्दत में निकाह कर लिया तो इसका फ़ैसला भी बड़ा ज़रूरी है। तो let's see क्या होता है। Imran Khan साहब की कानूनी टीम कोशिशें कर रही है इसको काउंटर करने की, तो आ, उनके लिए देखते हैं कि उनको कब कामयाबी मिलती है। एक केस में तो आज मिली है, फर्दर का इंतज़ार रहेगा। अभी तक के लिए इतना, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।